नमस्कार आप सभी का राज के महाविदाले श्री करणपूर के यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज हम भी तृत्य वर्ष की दृत्य प्रशन पत्र भारत का भुगोल में भारत के हिमाले के महान और लगू हिमाले के बारे में चर्चा करेंगे इससे पहले वाले वीडियो में हमने भारत के जो भोतिक भी भाग थे उनके बारे में हलकी सी चर्चा की कि उत्तर में महान हिमाले उसके दक्षिन में उत्तर का विशाल मेदान और उसके दक्षिन में प्राइद वीप का पठार प्राइद्वी पठार के दोनों और पूर्वी तटिय मेदान और पश्चमी तटिय मेदान हिमाल्य परवत माला के उतर में हैं तिबत का पठार हिमाल्य परवत हिमाल्य परवत समू भारत के उत्तर दिशा में पूर्व से पश्चम की और विस्तरित है यह पश्चम में सिंदू नदी के मोड से लेकर पूर्व में ब्रह्म पुत्र नदी के मोड तक सैला है हिमाल्य परवत की लंबाई 2400 किलो मेटर है इसके उत्तर दिशा में तिबत का पठार है और दक्षिन में उत्तर का विशाल मेदान जो की गंगा, सिंदू, ब्रह्म पुत्र और उनकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया है हिमाल्य परवत माला लगबग पांच लाख वर्ग किलो मेटर क्षेतर में फैली हुई है इसके उस्तर तोंचाई 6000 मेटर है हिमाल्य परवत का भोगोलिक वर्गी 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 जो की आज का हमारा मुख्य बिंदू है वर्यत हिमाले और लगउ हिमाले पहले वर्यत हिमाले इसे आंतरिक हिमाले भी कहते हैं यह सबसे हुँची परवस चेनी है अन्य नाम इसके महान हेमाले मुख्य हेमाले और हिमाद्री है हिमाद्री कहने का कारण यह है कि यह हमेशा बर्फ से ढकी रहती है सदा हिमाचादित रहती है यह सिंदू नदी के मोड से ब्रह्म पुतर नदी के मोड तक 2400 किलो मिटर की लंबाई में फैली हुई है चोड़ाई इसकी 25 किलो मिटर है औसे तोंचाई 6000 मिटर विरिहत हिमाले का जो सबसे उंचा भाग है वह इसके मध्य भाग में है जो की नेपाल देश में स्थित है विरित हिमाले की परमुक चोटियां माउंट एवरिस्ट इसकी उंचाई 8850 मिटर दूसरी उंची चोटी कंचन जंगा 8598 भारत में जो सबसे उंची चोटी है वो कौन सी है हिमाले की पूरवी हिमाले में महान हिमाले हिमादरी हिमाले है जो भारत का भाग है वह है कंचन जंगा जो ट्रांस हिमाले था उसमें हमने परिच्चे में पढ़ा था कि जो माउंट केटू है वह है विश्व की सबसे दूसरे नंबर की उंची चोटी है और भारत में स्थित है लेकिन वह है पाक अधिकृत कश्मीर में होने के कारण कंचन जंगा को भारत की मुख्य भूमी का सबसे उंचा स्थान माना जाता है मकालू 8,481 मीटर धोलागीरी 8,1122 मीटर मनसालू 8,156 मीटर ये मुख्य परवचोटिया है व्रेत हिमाले दुर्गम शेनी है अर्थार्थ यहां पर आप आगमान करना या यहां पर पहुंचना बहद ही मुश्किल है और इसे पार करने है तो दर्रों की सायता ली जाती है दर्रे ऐसे स्थान होते हैं जो की दो उन्चे स्थानों की मध्य एक निचा स्थान जिससे की यातायात किया जास्के जैसे कश्मीर में बुर्जिल दर्रा वे जोजिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में बाडालाचला वे शिपकिला दर्रा उतराखंड में थागला, नीती वे लिपुलेख दर्रा सिकिम में नाथुला और जेलेपला अब बात करते हैं लगू अध्वा मद्य हिमाले इसे हिमाचल स्रेणी भी कहते हैं इसका विस्तार विर्यध हिमाले के दक्षिन में इसके समानानतर पूरव पस्चिन दिशा में है इसके चुडाई 60 से 80 किलोमेटर के मद्य है कश्मीर में इसी का एक भाग जिसे पीर पंजाल स्रेणी हिमाचल प्रदेश में धोला दर स्रेणी के नाम से जाना जाता है ओसत उंचाई इसकी लगभग 3000 मिटर है हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी शिमला है वह दोला दर प्रदेश ठीट है जैसे महान हिमाले में दर्रे है वैसे ही प्रमुक दर्रे इस हिमाले में भी है पीर पंजाल स्रेणी जो कि जम्मो कश्मीर में है वहां पर पीर पंजाल दर्रा, बनी हाल दर्रा, जिससे की जम्मू और सिरी नगर के मध्या सडक गुजरती है यहां एक सुरंग भी बनाई गई है मध्य हिमाले तथा महान हिमाले के बीच कई घाटियां पाई जाती है जिससे की जम्मू कश्मीर में कश्मीर घाटि यह पीर पंजाल तथा महान हिमाले के बीच में है नेपाल में काठमांडू घाटि और हिमाचल प्रदेश में कांगडा घाटि तथा कुलू घाटियां यह घाटियां लंबी चोड़ी एक मेदान के रूप में होती है जहां पर आवास है तू क्रिशी है तू अधिक ही उपजाओ होती है भारत के स्वास्ते वर्दक स्थान जैसे की शिमला, मसूरी, डलहोजी, नैनिताल, दारजलिंग, लगू हिमाले में स्तित हैं यह सभी स्थान पंदरा सो से दो हजार मिटर की उन्चाई पर स्थित है इस मानचितर से हम वर्द हिमाले, लगू हिमाले और शिवाली को देखते हैं सबसे पहले हम देखते हैं जम्मू कश्मेर से जो नदी गुजर रही है सिंदू नदी, फिर उसी के पास से जो नदी गुजर रही है सतलज नदी सिंदू नदी के वीपरी दिशा में जहां से उद्गम होता है सिंदू नदी का वहां है ब्रम पुत्र नदी अब जब जम्मू कश्मीर के मानचित्र में हम देखते हैं तो एक लाल रंग की रेखा है जो कि जम्मू कश्मीर से हिमाचल परदेश, उत्राखन, नेपाल, बुटान और नाचल परदेश तर जगती है यह महान हिमाले हैं यानि सिंदू नदी के मोड से ब्रम पुत्र नदी के मोड तक लगबक 2400 किलोमेटर के नमाई में फैला हुआ है इसी के दक्षिन में लाल लाइन के नीचे जो ब्राउन लाइन है वह है मद्य हिमाले की पीर पंजाल स्रेणी जो की जम्मू कश्मीर में स्तित है और उसी के लाइन के आगे का भा कैसे ही यह है महान हिमाले के समानांतर पूरवकियो बढ़ता है सबसे अन्तिम जो स्टेनी है ओरेंज किलर की जो लाइन है वह है शिवालिक परवस्चच्यनी ये तिनों पर्वस्चेनिया एक दूसरे के समानानतर है काले लाइन की जो बराबर का निशान दे रखा है वह है जम्मू कश्मीर में जोजीला दर्रा हिमाचल परदेश में बाडालाचला दर्रा और सतलज नदी के पास जो ब्राबर का निशान है उसमें शिपकिला दर्वा ऐसे ही उत्राखंड में थागला लिपुलेख दर्वे और आगे के और बढ़ते हैं शिक्की में तो वहां है जेलेपला और नातुला उत्राखंड में थागला और लिपुलेख हिमाचल में शिपकिला बड़ालाचला और जम्मो कश्मीर में जोजिला ये दर्रे स्थीत है नेक्स्ट वीडियो में हम शिवालिक और इसकी बाकी की जो बची हुई परवस्चेनिया है उनके बारे में चर्चा करेगी झास्ट ने करस्ट उटने कर दोड़ कर दो भी कर दो दो कि बारे में हिना ये कर दो तो डिवाल को थे प्योंके बारे में हमें जो दु़ है